पांच रोटी, उन्निस तो रुपे की चोरी, यह संकेत है भविश्य के आने वाले दिनों का पुलिस चोरों की तलाश में खोजी कुत्तों की मदद से चार्च में जुट गई है सीधी के मजिस्टेट के घर से जहां पर पुलिस का सक्थ पहरा रहता है पांच रोटी और पैसे चुरा लिए गए पुलिस ने FIR दर्च करके घटना इस तल पर खोजी कुत्तों को लेकर चोरी की तलाश प्रारम कर दी है लागडाउन के दौरान सीधी में चोरों ने नियाइक मजिस्टेट के आवाज से रोटीयां चुरा ली साथी कुछ नगदी पर भी उतने हाथ भे रहा है जरा गवर कर ये पुलिस ने रिपोर्ट दश करके खोजी कुत्तों की साहिता से जाश परारम कर दी है मामला नियाइक मजिस्टेट का घर का है जी हाँ हम बात कर रहे हैं सीधी शहर के उस जगह की जहां पर पुलिस का चौतरफा पहरा है चप्पे चप्पर पर पुलिस तानाथ है इसके बावजूद भी अपराधियों के हौसले कुछ इस कदर बुलंद है कि नयाइक मजिस्टेट के सरकारी आवास में चोरों ने पुलिस के नाक के नीचे ही हाथ साफ कर दिया जिला नयाले में पदस्त नयाइक मजिस्टेट वुवेक कुमार सिंग के सरकारी आवास में गुरुआर की राज हुई चोरी की चर्चा चार और हो रही है क्योंकि मजिस्टेट सहाब क्या हुई चोरी में कोई बड़ी रकम या अभूशन की चोरी नहीं हुई बलकि सिर्फ पांच रूटी और उननीस सो रुपए चोर चुरा ले गए सुचना के बाद हरकत में आई पुलिस मौके पर खोजी कुटू के लेकर पहुच गई है लेकिन अब तक चोर पुलिस के गरफ से बाहर है पुलिस के अनुसार चोर घर के पीछे खिड़की की चाली काट कर किचन में दाखिल हुए और वहां रखी रूटीयों को चुराया जिसके बाद समी भी रखे सामगरी को बिखेर दिया वहीं साहब का पैंट दिवार में टंगा था जिसमें उननिस सो रुपए चोरों ने चोरी कर लिये इसके बाद वह घटना इस्ताल से रफू चक्कर हो गया जब मामले की शिगायत पुलिस को दी गई तो सिटी कोजवाली पुलिस ने खोजी कुटे को सहारे चोरों के शिनाक्स कर में जिड़ गई है पुलिस महगमे में चोरी की दरजन ऐसे प्रक्रों लंबित पड़े हैं जिसका खुलासा आज तक नहीं हो सका और फाइलें धूल खा रही हैं किन्तु सीधी पुलिस ने आज तक उन प्रक्रों में कोई कारवाई नहीं की अब देखना दिल्चस्प होगा मजिस्टेट कहा हुई चोरी का खुलासा कब तक हो सकेगा यह कोई मामुली चोरी नहीं रोटी की चोरी है यह संकेथ है भविष्य के दिनों में जब लॉक डाउन के दौरान और उसके बाद काम धंदे का आभाव भोगा पास में खाने के लिए पैसे नहीं तो आदमी और क्या करेगा आईए आपको सुनाते हैं पुलिस क्या कह रही है हाँ कोई जो है तो मैट्रिम का पीछे का रोशंगान खोड़ तोड़ कर दो साथ है उसमें केस किया गया है कि क्या क्या कुछ चोरी हुआ है पुलिस भी मान रही है रोटी की चोरी हुई है घर पर रहिए सुरक्षित रहिए अपना और अपने परिवार का बहुत-बहुत ख्याल रखिया अपने मेजबान विशान चावेद को दीजे इजादत नमस्कार